आधा हिस्सा जिसके बगैर सच पूरा नहीं होता, वो है Ardhsatya. नमस्कार, मैं राणा यशवंत India News पर आपका स्वागत करता हूं और आप देख रहे हैं Ardhsatya. खबरों को बेहद आसानी से आप तक पहुंचाने की ऐसी कोशिश जो उस आधे हिस्से को पकड़ के आपके सामने रखती है जिसके बिना सच पूरा नहीं हो सकता। आज Ardhsatya में जानेंगे कि Nitish Kumar ने आज जो कहा, क्या उसका मतलब ये है कि इंडिया गठबंधन का the end आ रहा है। यह भी जानेंगे कि Congress भारी बहुमत से जीतने के बाद भी अपने कर्नाटक में क्या सरकार गंवा देगी। अखिलेश यादव ने जो इशारा दिया है उसका मतलब कहीं ये तो नहीं कि वे Congress को कह रहे हैं कि इतनी ही सीटों के साथ चलना है तो चलो, वरना सलाम नमस्ते। इजरायल भी आपको मैं लेकर चलूंगा यह बताने के लिए कि हमास की सुरंगों को जिस तरीके से ख़त्म करने का दावा इजरायल करता रहा है, उसकी लड़ाई जो ज़मीन पर लगातार चलती रही है, बावजूद इसके वहाँ की सुरंगें जो हमास की हैं उसका सिरदर्द क्यों बनी हुई हैं। सबसे पहले मैं आपको लेकर चल रहा हूँ पटना। पटना में आज सीपीआई की रैली हुई। उस रैली में Nitish Kumar को बुलाया गया बतौर मुख्यमंत्री और उस गठबंधन के नेता हैं जो गठबंधन बिहार में सरकार चला रहा है, जिसमें लेफ्ट दल भी शामिल हैं। Nitish Kumar को जब माइक मिला तो उन्होंने Congress का जिक्र छेड़ दिया। कहने लगे कि Congress इंडिया गठबंधन पर ध्यान ही नहीं दे रही है, उसका सारा ध्यान पांच राज्यों में जो विधानसभा चुनाव हो रहे हैं उस पर है, उसकी दिलचस्पी इंडिया गठबंधन में अभी है ही नहीं। हम लोग हैं Congress को आगे बढ़ाने में लगे हुए हैं, Narendra Modi की सरकार को हटाने में लगे हुए हैं और वो हैं कि उनको चिंता ही नहीं है। Nitish Kumar की पूरी बात मैं कह दूंगा तो यह ठीक नहीं है। Nitish Kumar की पूरी बात उनके मुंह से ही सुनिए तो आधा अच्छा है।
अब ये तो हो ही गया, अब तेजी से हो, लेकिन अभी तो काम ज्यादा नहीं हो रहा। अभी पांच जगह विधानसभा का चुनाव है, तो ये Congress पार्टी तो उसी में ज्यादा इंटरेस्टेड है। तो अभी तो जिसको हम लोग Congress पार्टी को आगे बढ़ाने के लिए हम लोग सब एकजुट होकर काम कर रहे थे, लेकिन अभी उनको कोई इस सब चीज की चिंता है नहीं। अभी तो लगे हुए हैं पांच राज्य के चुनाव में, इसलिए पांच राज्य का चुनाव होगा उसके बाद अपने सबको बुलावेंगे। आजकल कभी कोई चर्चा नहीं हो रही।
Congress वालों के ऊपर ठीकरा फोड़ रहे हैं। हम चाहते हैं, हमारी कोशिश तो है ही, लेकिन वो नहीं चाहते हैं।
दरअसल इंडिया का जो गठबंधन है, Nitish Kumar ने इसके लिए बड़ी मेहनत की। शुरुआती दौर में इनकी ही कोशिशों के चलते इंडिया गठबंधन की बैठक जून में पटना में हुई और उसमें पंद्रह दल शरीक हुए। जितने बड़े दल आपको दिखते हैं, वो आरजेडी हो, JDU हो, आम आदमी पार्टी हो, शिवसेना हो, मैं आपको यह दिखाता हूं कि कैसे वो बैठक हुई। ये तमाम दल जो हैं ये पटना की बैठक में शामिल हुए और इनकी ये सीटें विधानसभा की हैं, लोकसभा की कुल जो सीटें हैं वो आपके सामने हैं। यानी कि ठीक ठाक दलों का गठबंधन तैयार हुआ पटना में और यह दल या यह बैठक इस मामले पर सहमत हुई कि हम लोग मिलकर के लड़ेंगे, मिलकर के Narendra Modi की अगुवाई में चलने वाले एनडीए गठबंधन का सामना करेंगे और कोशिश हमारी ये होगी कि यह सरकार जो 10 साल से है उसको हम सत्ता से बाहर करें और हम सरकार में आकर के इस देश को बचाएं, लोकतंत्र को बचाएं और सरकार जो एजेंसीज का इस्तेमाल कर रही है विपक्ष के खिलाफ है उससे हम निजात दिलाएं। तमाम तरह की बातें कही गई। इसके बाद बिहार से अगली जो बैठक हुई वो बेंगलुरु में हुई, वहाँ Congress की सरकार है और उस बैठक में भी कमोबेश ये रजामंदी हुई कि हम साथ तो लड़ेंगे। पटना वाली बात बेंगलोर में जाते जाते बस इतनी बढ़ी कि जो पंद्रह दल थे वो वहाँ जाते जाते छब्बीस हो गए और पटना में जिन मुद्दों पर सहमति रही उन्हीं मुद्दों पर सहमति बेंगलुरु में भी रही। इसके बाद तय हुआ कि हम फिर बैठेंगे और मुंबई में बैठेंगे। मुंबई में बैठे और मुंबई में अट्ठाईस दलों की बैठक हुई। वहां यह तय हुआ कि कोऑर्डिनेशन कमेटी होगी। कोऑर्डिनेशन कमेटी पांच अलग अलग कमेटियां बनेंगी और वो तमाम दलों के बीच में अलग अलग तरह की जो दिक्कतें हैं, समस्याएं हैं, अड़चने हैं, उनको दूर करने का काम करेगी। सीटों के बीच में साझेदारी कैसी हो, मुद्दे क्या उठाए जाएं राष्ट्रीय स्तर पर, आपस में मिलकर के नारा क्या तैयार किया जाए, किन मंचों पर किन किन नेताओं को भेजा जाए, रैलियां किन किन लोगों की कहां कहां करवाई जाएं, देश के भीतर अपने हक में, गठबंधन के हक में माहौल कैसे तैयार किया जाए, यह सब कुछ पटना से लेकर के मुंबई तक की बैठकों में हुआ। लेकिन मुंबई के बाद से सब कुछ ठप हो गया, गाड़ी जैसे कि इंजन समेत बैठ गई। Nitish Kumar की तकलीफ पटना की थी, वो इसी बात की थी कि हमने इतना कुछ किया है, हम चाहते हैं कि Narendra Modi की अगुवाई वाली सरकार इस देश में ना रहे, हम Congress को आगे बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन Congress का क्या करें, वो तो सुनने को तैयार नहीं है, उनको तो विधानसभा चुनाव की लगी पड़ी है। अब Nitish Kumar जहां थे वहां एक और काम हुआ। आज पटना से दो खबरें हैं और दोनों खबरों को मैं समझाऊं ताकि राष्ट्रीय स्तर पर जो तस्वीर बन सकती है वो आपको दिखाऊं।
JDU और आरजेडी, इन दोनों के बीच में एक टकराव चल रहा है। Nitish Kumar के लिए कोई ज़रूरी नहीं था कि उन्होंने जो कहा उस बैठक में वो कहते। अलग-अलग फोरम है गठबंधन का, I N D I गठबंधन का, वहां भी कह सकते थे, फोन उठा करके भी कह सकते थे, लेकिन रैली में सीपीआई की उन्होंने मंच से यह बात कही, यानी कि जो अंदर उनके है तकलीफ, वो तकलीफ यहां भी दिल्ली में Congress आला कमान को दी जाए, इसकी कोशिश उन्होंने की। चर्चा करनी होती थी तो कर लेते, लेकिन उन्होंने कहना जरूरी समझा। दरअसल Nitish Kumar की पहल पर जो कुछ भी तय हुआ है उसकी जानकारी मैंने दी। और अब पटना में क्या हुआ कि एक और काम हुआ, नियुक्ति पत्र शिक्षकों को बांटा गया। और नियुक्ति पत्र बांटने का मतलब है कि आप नौकरी दे रहे हैं। कल से लेकर के आज तक 24 घंटे के बीच में आरजेडी और JDU के बीच इस बात की लड़ाई चलती रही कि क्रेडिट किसको दिया जाए। जो मंच लगा जहां नियुक्ति पत्र देना था, उस मंच पर Nitish Kumar की इकलौती तस्वीर थी। मैं वो तस्वीर भी आपको दिखाऊंगा। अब आरजेडी को लगा कि भाई यहां सरकार हमारे बूते चल रही है, विधायकों की संख्या हमारी 80 के आसपास की, आप हमारे आधे में हैं, हमारी जो मर्जी है उसके चलते आपकी सरकार है, और मंच पर नियुक्ति पत्र जहां बांटा जाना है, जहां लोगों को नौकरी देने का ऐलान किया जाना है, वहां सिर्फ आपकी तस्वीर है। यह बात पची नहीं। तो आरजेडी ने क्या किया? आरजेडी ने अपने ट्विटर हैंडल पर, जो आरजेडी का है, उस पर एक बड़ा ट्वीट किया कि नौकरी देने का वादा जो हमने सरकार में आते समय किया था वह वादा हम पूरा कर रहे हैं, और तेजस्वी यादव की एक बड़ी सी फोटो डाली। उसने Nitish Kumar को अपने ट्विटर हैंडल पर नहीं डाला, जिसको आप एक्स हैंडल आज की तारीख में कहते हैं। तो अपने अपने मोर्चे पर दोनों दल अपनी अपनी तरफ से इस बात की कोशिश करते रहे कि जो नौकरियां दी जा रही हैं, नियुक्ति पत्र दिए जा रहे हैं, वैसे तो ये आज की तारीख में डिजिटली भी आप भेज सकते थे, मेल से भी भेज सकते थे, लेकिन मेला लगा करके, बांट करके और पूरे राज्य में एक संदेश देना था कि हम आपकी उम्मीदों पर खरा उतर रहे हैं, हमारी सरकार काम कर रही है। अब ऐसे में भाई क्रेडिट, श्रेय किसको जाना चाहिए, इसकी लड़ाई दिखती रही। दूसरी लड़ाई मंच पर जो तस्वीर थी उससे भी दिखती है। मंच पर कुल मिलाकर के आरजेडी के दो लोग थे, एक चंद्रशेखर जो शिक्षा मंत्री हैं, जिनके बयान कई बार विवाद का कारण रहे हैं, खास करके रामचरितमानस पर जो वो बयान बीच-बीच में देते रहते हैं, और JDU को उस पर आकर सफाई देनी पड़ती है कि नहीं ये गलत कह रहे हैं, हम मानस सम्मान करते हैं और हिंदू परंपरा और भावना का पूरी तरीके से सम्मान करते हैं।
तो चंद्रशेखर बैठे हुए थे और दूसरे तेजस्वी यादव थे, जो उप मुख्यमंत्री हैं, स्वास्थ्य मंत्री हैं और बहुत सारे महकमे उनके तहत हैं। जो JDU था उसने अपना एक मोर्चा बनाया था। nitish kumar बैठे थे, विजय चौधरी, अशोक चौधरी और विजेंद्र यादव जो वरिष्ठ नेता हैं JDU के वो, और इन चार के अलावा के के पाठक जो अपर मुख्य सचिव हैं शिक्षा मंत्रालय में, जिनकी शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर से बिल्कुल नहीं बनती है, उनको nitish kumar ने मंच पर बिठाया था और उन्होंने जो सामने जनता बैठी थी उससे उनकी खातिर तालियां बजवाईं। वो वीडियो मैं चाहता हूं आपको दिखाऊं कि कैसे nitish kumar ने आवाज़ लगाई, के के पाठक को खड़ा करवाया और तालियां बजवाईं जहां शिक्षा मंत्री और उप मुख्यमंत्री बैठे हुए थे।
एक लाख बीस हजार के करीब, उसका भी शुरू करवा दीजिए।
देखिए पूरा वीडियो आप।
तो उतना तेजी। अरे भाई पाठक जी, हम तो चाहते हैं कि अगला दो महीना के अंदर जो बचा हुआ है एक लाख बीस हजार के करीब, उसका भी शुरू करवा दीजिए, ताकि उनका भी तेजी से बहाली और हो जाए। तो उतना तेजी से करवा दीजिएगा, करिएगा ना जी, हमारा आग्रह है। मंत्री जी बोलिए, खड़ा होकर बोलिए, सहमत है ना, बोलिए। दो ही महीना में बाकी सब भी जो बचा उसको करवा दीजिए। एग्री है ना? हम यही चाहते हैं कि तेजी से हो जाए बात। चलिए, तो पूरा अरे हम तो कह ही रहे हैं कि जल्दी से जल्दी करा देना, हम तो बराबरे कह ही रहे थे। तो आज आप लोगों को भी हम कह रहे हैं कि बहुत तेजी से इन सब लोगों को भी कर दिया जाएगा।
बिहार में पढ़ाने के लिए शिक्षकों की भर्ती और उनको नियुक्ति पत्र देने के मामले पर जो बड़ा सा मेला लगा, उसमें शिक्षा मंत्री बैठे हुए थे और अपर मुख्य सचिव जो शिक्षा मंत्रालय के थे उनको खड़ा करवा के तालियां बजवाई nitish kumar ने और उन्होंने कहा कि आगे भी नौकरियां आपके ज़रिए दी जाएंगी। हमारे सहयोगी शक्ति हैं पटना से जुड़े हुए। JDU और आरजेडी के बीच का यह जो टकराव है, जो बहुत हद तक समझ में आता है और बार-बार दिखता सा है, उसको थोड़ा और विस्तार से आपको बताने के लिए मैंने शक्ति को जोड़ा है। शक्ति, के के पाठक और चंद्रशेखर, इन दोनों के बीच का टकराव जग जाहिर है, बिहार में हर आदमी जानता है। मंच से nitish kumar ने जो कुछ कहा, करवाया, और इस मंच पर आने से पहले जो पोस्टर का युद्ध होता रहा, इन दोनों के बीच में मैसेज क्या है, आपने क्या समझा है?
जी जी सर, बिल्कुल। देखिए, कहीं ना कहीं ये मैसेज एक देने की कोशिश हुई है कि जो आरजेडी और JDU के बीच में जो है, जो शिक्षक नियुक्ति को लेकर जो है क्रेडिट लेने की लगातार होड़ सी जो है मची हुई है। तेजस्वी यादव जापान में थे, कल ही दिल्ली, देर रात दिल्ली लौटे थे और उसका सीधे वो बिहार पे आ जाए और यहाँ पे नियुक्ति पत्र बांटना था। आज तकरीबन एक लाख बीस हज़ार जो है नवनियुक्त शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांटना था और पटना में पच्चीस हज़ार जो है शिक्षकों की को आज नियुक्ति पत्र बांटा गया। और उसमें इसको लेकर पटना गांधी मैदान में जो है बड़ा सा पंडाल भी बनाया, बनाया गया। और लेकिन इस नियुक्ति पद को लेकर जो क्रेडिट लेने की जो होड़ थी सर, इसके बारे में आपको बताएं कि कल से ही इसको लेकर काफ़ी चर्चा हो गया। जब nitish kumar कल जो है एक ऊर्जा विभाग के कार्यक्रम में गए, वहां पे आरजेडी के जो मंत्री बैठे हुए थे उनकी तरफ उन्होंने इशारा करके कहा कि जो सरकार का जो कामकाज है उसको क्रेडिट खुद ना लीजिए, सरकार की बातें कहिए कि सरकार ने ये काम किया है। साफ मैसेज उनका था आरजेडी के नेताओं को कि आप जो है बिहार की सरकार को लेकर कहिए, ना कि खुद को लेकर कहिए कि उनके तरफ से ये नियुक्तियां बांटी जा रही है। और उसके बाद सर इसके कुछ चंद घंटों के अंदर ही एक आरजेडी के ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट किया गया जिसमें तेजस्वी यादव की बड़ी सी तस्वीर थी और उसमें बताया गया कि जो एक लाख बीस हजार की नियुक्तियां और ये शिक्षकों की, ये उनके उनका जो वादा था दस लाख नौकरियों का, उसको लेकर हुआ। और इसके महज चंद मिनटों के बाद ही जो है गांधी मैदान, जी
जी शक्ति, हाँ पूरा कीजिए, अपनी बात आप पूरी कर लीजिए।
जी जी और इस बस चंद मिनटों के बाद जो मेन मंच था गांधी मैदान पे आज नियुक्ति पत्र बांटा गया, उसके बैकड्रॉप पे एक बड़ी सी तस्वीर लगी थी, पोस्टर था और उस पोस्टर में बस nitish kumar की सिंगल एक उनकी ही तस्वीर थी। तो कहीं ना कहीं JDU की तरफ से ये मैसेज देने की कोशिश गई कि जो नौकरियां दी गई है वो nitish kumar के, के कारण हुआ, ना कि इसमें आरजेडी का इसमें कोई है किसी तरह का जो है वो उपलब्धि है।
जी शक्ति ने बताया एक लाख बीस हजार नौकरियां जो हैं, जब आरजेडी बार बार ये कहने लगी, प्रचारित करने लगी कि हमने जो वादा आपसे किया है हम वो पूरा कर रहे हैं, तो सुबह सुबह नियुक्ति पत्र बांटने से पहले nitish kumar कहीं जा रहे थे तो उनको आरजेडी के नेता मिल गए, तो कहा कि सरकार के बारे में बोलिए, सरकार जो कर रही है उसका प्रचार कीजिए, आप खुद जो कर रहे हैं वो नहीं है, यानी कि अपना प्रचार मत कीजिए, आप सरकार का प्रचार कीजिए।
तो उसके।
और सरकार का प्रचार का मतलब होता है कि मंच पर सिर्फ nitish kumar की तस्वीर होती है। तो यह जो क्रेडिट की लड़ाई है वो बिहार में आरजेडी और JDU के बीच में चल रही है। अब ऐसी लड़ाई के बीच में 2024 के चुनावों में इन दोनों दलों के बीच में सीटों का समझौता कैसे होगा और बाकी दलों को कैसे ये शामिल कर पाएंगे, Congress और लेफ्ट को, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है, इस पर हम लौट करके आएंगे। मैं उत्तर प्रदेश चल रहा हूं इसलिए कि उत्तर प्रदेश में जो पेंच है उसको भी समझना बहुत ज़रूरी है। वहाँ सबसे बड़े नेता BJP के इतर विपक्ष में अखिलेश यादव हैं, जिनके पास समाजवादी पार्टी की कमान है और समाजवादी पार्टी इस बार कोशिश में है कि उत्तर प्रदेश में ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर वो लड़े। अगर I.N.D.I.A गठबंधन बनता है, मैं आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूं, तो उस गठबंधन में जो उनकी हैसियत है उस हैसियत के मुताबिक वो सीटों की साझेदारी चाहते हैं या हिस्सेदारी चाहते हैं।
ये 111 सीटें हैं। BJP और एनडीए को जितनी सीटें मिली हैं उसको आप अलग हटा दीजिए, और विपक्ष के पास जो कुल सीटें हैं वो 111 सीटें समाजवादी पार्टी के पास हैं, विधानसभा की बात मैं करूं 2022 की। और Congress के पास 2 सीटें, आरएलडी के पास 8 विधानसभा की सीटें हैं, अपना दल के के पास 1, कुल मिलाकर के 122 सीटें होती हैं। इन 122 सीटों को 100% आप मान लें तो 111 सीटों वाले समाजवादी पार्टी के पास 90% हिस्सेदारी बनती है। इस आधार पर अखिलेश यादव का जो ताज़ा बयान है कि हम 65 सीटों पर लड़ेंगे और ज़रूरत पड़ेगी तो हम 80 सीटों पर लड़ेंगे, तो यह जो 90% है, अगर आप 80 का 90% देखेंगे तो 72 सीटें बनती है लोकसभा की, जहां दावेदारी अखिलेश यादव कर सकते हैं कि 72 सीटों पर हम लड़ेंगे। 8 सीटें हैं, एक दो आरएलडी ले ले और 5-6 सीटें जो है Congress ले ले, इससे ज़्यादा हम नहीं दे सकते हैं। हालांकि उन्होंने कहा कि 65 पर तो हम लड़ेंगे ही, अगर ज़रूरत पड़ी तो, यानी कि अगर आप साथ आते नहीं हैं, मेरी शर्तों के मुताबिक आप चलते नहीं हैं, अपनी सीटें मेरे ज़रिए दी गई जितनी हैं उनको कबूल नहीं करते हैं, तो फिर आप मेरे साथ मत चलिए, हटिए, हम अकेले चलेंगे। अखिलेश यादव का बयान मैं आपको सुनाना चाहता हूं।
जो गिनती है वो इसलिए भी थी कि वहां पर जो लोग, जो प्रदेश के कार्यकारिणी के लोग आए थे, उन्होंने कई लोगों ने कई तरह के सुझाव दिए कि समाजवादी पार्टी को इतनी सीटें लड़नी चाहिए, समाजवादी पार्टी को इतनी संख्या की सीटों पर दावा करना चाहिए। लेकिन मैं आपसे कह रहा हूं, अभी तक जितने हमने गठबंधन किए हैं, कोशिश हुई है कि किसी गठबंधन को जो साथी हो उसको निराश ना करें।
दुनिया में सस्पेंस और थ्रिल से भरी हुई जितनी भी फिल्में होती होंगी वो Politics के मुकाबले कहीं नहीं ठहरती हैं। कब क्या होगा इसका कोई अंदाज़ा नहीं है। अभी जो बयान दिया जा रहा है वो बयान कब तक टिकेगा इसके बारे में तयशुदा तौर पर कुछ कहा नहीं जा सकता है। अब जो बयान समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव की तरफ से दिया जा रहा है कि 65 लड़ेंगे और नहीं तो पूरा लड़ेंगे, कारण उसका एक और है जिसकी बुनियाद पहले पड़ गई। अखिलेश यादव के बारे में, अखिलेश यादव के सामने जब Congress के उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष अजय राय का जिक्र किया गया था उनके कुछ बयानों को लेकर के, तो उन्होंने कुछ अपशब्द अजय राय के बारे में कहे और अजय राय के पास जब उनकी उनका बयान पहुंचा और उन पर उनसे सफाई मांगी गई तो उन्होंने कहा कि वो जब अपने पिता की नहीं सुनते हैं, उनकी इज्जत नहीं करते हैं, तो मेरी क्या करेंगे। अब अखिलेश यादव और अजय राय जो Congress के अध्यक्ष हैं प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, इन दोनों के बीच की जो टकराहटें हैं वो Congress और समाजवादी पार्टी के रिश्तों में एक दरार डाल गई हैं और अखिलेश यादव इसीलिए अकेले बूते भी आगे बढ़ने की तैयारी में दिख रहे हैं, मूड में दिख रहे हैं। तो बिहार से उत्तर प्रदेश जब आते हैं तो आपको स्थितियां I.N.D.I.A गठबंधन के बीच या अंदर कुछ बेहतर दिखती हैं या आप नहीं कह सकते हैं। अब उत्तर प्रदेश के बाद हम बात कर सकते हैं या अब मैं आपको पहले बयान सुनाता हूं जो अजय राय और अखिलेश यादव का बयान है। यह दोनों अगर आप सुनेंगे तो शायद आपको उत्तर प्रदेश में इन दोनों दलों के बीच में जो मनभेद है, गांठ है मन के भीतर, उसका अंदाज़ा होगा।
देखिए, प्रदेश अध्यक्ष की कोई हैसियत नहीं है, न वो पटना की मीटिंग में थे, न वो जाकर के मुंबई की मीटिंग में थे। इंडिया के बारे में क्या जानते हैं वो, गठबंधन के बारे में उनकी क्या हैसियत है जो बोल रहे हैं इस तरह की बात? इस उनसे पूछिए रात को एक बजे तक क्यों उनके मुख्यमंत्री कमलनाथ जी ने बैठाया, क्यों उनके पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह जी ने बैठाया? वो क्या उनके मुख्यमंत्री नहीं है क्या उनके प्रदेश के? अगर वो मुख्यमंत्री नहीं थे तो इस तरह की भाषा नहीं बोलनी चाहिए उनको। और इसका मतलब ये हुआ कि आप दूसरे दलों को बेवकूफ बना रहे हैं आप बैठा करके। क्या
क्या मतलब निकाला जाए सर, गठबंधन का फिर क्या मतलब
ये BJP से मिले हुए लोग हैं, ये Congress के लोग BJP से मिले हुए लोग हैं। मुझे ये भरोसा होता कि Congress पार्टी के लोग धोखा देंगे तो मैं उनकी बात पे भरोसा नहीं करता। मुझे बताया गया कि छह सीटों पर आपके लिए सोचा गया है, विचार किया गया है और उस पर तय करेंगे। सिटिंग एमएलए की जगह आप सीट दे दोगे आप, और उम्मीद करोगे कि मैं आपके बारे में सच बोलूं और जो बात बोलनी है उनको मैं आपके माध्यम से Congress पार्टी को कहना चाहता हूं, अपने चिरकुट नेताओं से हमारी पार्टी के बारे में न बुलवाएं।
अब बात बनना या आगे बनाना ये तो राष्ट्रीय नेतृत्व का काम है। मेरा सुझाव देना या अपनी बात को कहना ये हम सबका काम है और अपना काम तैयारी करना। जैसे मैंने उत्तर प्रदेश में कहा कि 80 सीट की हमारी तैयारी है तो हम 80 सीट की अपनी तैयारी कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। हम अभी कानपुर में थे, कानपुर में जबरदस्त तरीके से वहां की तैयारी चल रही है। कल पूरा दिन भर कानपुर के अंदर और फतेहपुर, खागा, लगभग तेरह जनपद के लोग, बुंदेलखंड के सभी लोग वहां आए थे और जबरदस्त तैयारी है। हम अपनी पूरी अस्सी सीट की तैयारी कर रहे हैं।
2017 के विधानसभा चुनाव में दो लड़के आए थे, अखिलेश यादव और rahul gandhi, और दोनों ने मिलकर के उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ा था, लेकिन साथ आना रास नहीं आया था। नतीजा मनमाफिक मिला नहीं, दोनों पार्टियां औंधे मुंह गिर गई थीं और BJP प्रचंड बहुमत के साथ उत्तर प्रदेश में आई थी। अब दिल्ली आते हैं, बिहार गए, उत्तर प्रदेश पहुंचे और वहां से अब दिल्ली। दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार है और आम आदमी पार्टी के जो कन्वीनर हैं अरविंद केजरीवाल, दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, आज की तारीख में ईडी के सवालों के घेरे में हैं। उनके ऊपर ईडी का शिकंजा कस रहा है। उनको जाना था ईडी के सवालों का सामना करने के लिए दफ्तर, लेकिन वो गए नहीं। अलबत्ता उन्होंने कुछ सवाल ईडी को भेज दिए कि आप पॉलिटिकली मोटिवेटेड समन है जो मुझे भेजा गया है, इसकी मंशा जो है BJP कहने के BJP की मंशा पर आधारित है और आपने किस हैसियत से मुझे ये समन भेजा है, इलीगल है और आप अपना समन वापस लें। तो बहुत सारे सवाल अरविंद केजरीवाल ने ईडी के सामने रखे हैं और अब समय आएगा जब ये तय होगा कि अरविंद केजरीवाल और ईडी के बीच में जो तनातनी है या खींचतान है वो किस हद तक जाती है, कानूनी कार्रवाई ईडी किस तरीके से अरविंद केजरीवाल के खिलाफ करती है। आम आदमी पार्टी इस दौरान जब से अरविंद केजरीवाल के ऊपर शिकंजा कसने लगा है, बार-बार इस बात का हवाला देने लगी है कि यह जो सरकार मौजूदा है वो केंद्रीय एजेंसियों का इस्तेमाल विपक्ष के सभी नेताओं को घेरने और कानून के शिकंजे में लाने की खातिर कर रही है और यह विपक्ष के लिए बहुत ही खतरनाक है। बावजूद इसके विपक्ष के जितने भी नेता हैं, चाहे समाजवादी पार्टी हो या आरजेडी हो या Congress हो, कोई नेता मुखर होकर के आम आदमी पार्टी के हक में बोल नहीं सका है अभी तक। तो यह लड़ाई जो आम आदमी पार्टी की है और ईडी की, एक एजेंसी और एक पॉलिटिकल पार्टी या सरकार के बीच की है। बाकी दलों को साथ लेने की जो कोशिश आम आदमी पार्टी की रही है, आप मान सकते हैं कि बहुत हद तक वो नाकाम रही है। अब 2024 की तस्वीर इस आधार पर कैसी बनती है, इसको भी समझा जाना चाहिए। जो राजनीति की बुनियादी और बारीक समझ रखता है और दोनों दलों के बीच टकराहटों को समझता है, बुनियादी चरित्र समझता है दोनों दलों का, तो फिर वो यह मान लेगा कि समझौता नहीं हो सकता है। आम आदमी पार्टी ने अपनी जो सियासी ज़मीन बनाई वो Congress की सरकारों को हटा करके और बतौर दल Congress को बेदखल करके ही बनाई है, चाहे वो पंजाब हो या दिल्ली हो या गोवा हो या फिर गुजरात हो। इन तमाम राज्यों में जो अपना वजन आम आदमी पार्टी ने बढ़ाया है और बनाया है वो सिर्फ Congress की कीमत पर। तो Congress का कद घटता है तो आम आदमी पार्टी का कद बढ़ता है और आम आदमी की हैसियत बड़ी होती है। लिहाजा Congress को यह बात बहुत अच्छे तरीके से मालूम है, वो अपने गठबंधन को, संगठन को, नेताओं को एकजुट करके और अपनी ज़मीन बढ़ाना चाहती है, अपने लिए गुंजाइश पैदा करना चाहती है 2024 में। इसलिए इन दोनों दलों के बीच में दो जो बड़े राज्य हैं जहां दोनों आमने सामने हो सकती हैं, वहां कोई समझौते की सूरत बन जाए ऐसा लगता नहीं है। बहुत पहले अलका लांबा की एक बाइट थी जब Congress कमेटी की दिल्ली में बैठक हुई थी, उसमें rahul gandhi भी थे, mallikarjun kharge भी थे और वो भी थी और दिल्ली के कई और नेता थे। वहाँ से निकल करके उन्होंने यही कहा था कि अंदर सहमति ये हुई है कि हम सातों सीटों के लिए दिल्ली में जो लोकसभा की हैं तैयारी करेंगे और लड़ने के लिए भरदम कोशिश करेंगे। वो आधा हिस्सा जिसके बगैर सच पूरा नहीं होता, वो है Ardhsatya.